हेलो दोस्तों, RK Mix Entertainment channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि कोरोना भारत में किस प्रकार फैला हुआ है, इसकी वजह से भारत की अर्थव्यवस्था कैसे टूट सी रही है। दोस्तों, इसका जो भुगतान है सरकार केंद्रीय कर्मचारियों से करने वाली है। सारा भुगतान नहीं, लेकिन एक काफ़ी हेल्प के रूप में केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी में से इसका भुगतान करने जा रही है सरकार। उन्होंने इसके लिए नोटिफिकेशन भी निकाल दिया है। दोस्तों, पहले सरकार ने अनाउंसमेंट की कि जो सरकारी कर्मचारी हैं, केंद्रीय कर्मचारी, उन सब की सैलरी में से एक दिन की सैलरी कटेगी हर महीने। हर महीने से मेरा मतलब है अप्रैल से कटनी स्टार्ट होएगी और मार्च 2021 तक हर दिन, हर महीने, सॉरी, हर महीने एक दिन की सैलरी सरकार के पास जाएगी हर केंद्रीय कर्मचारी की। पहले जो अनाउंसमेंट हुई थी सरकार की तरफ से ये हुई थी, अब सरकार ने एक अनाउंसमेंट और कर दिया है। इसके साथ साथ ही अब डीए पर जुलाई 21 तक कोई बढ़ोतरी नहीं होगी। जी हाँ दोस्तों, इस पूरी न्यूज़ के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। मगर दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। कोरोना वायरस के कारण भारत की अर्थव्यवस्था बहुत बुरी तरह प्रभावित हो रही है। इससे बचने के लिए सरकार कई उपाय कर रही है, मगर अब कोरोना की आँच सरकारी कर्मचारियों तक पहुंच गई है। सरकार कोरोना के आर्थिक नुकसान से निपटने के लिए सरकारी कर्मचारियों को मिलने वाले वेतन और भत्ते को कम कर रही है। यानी कोरोना के कारण सरकार पर पड़ने वाले आर्थिक प्रभाव का बोझ सरकारी कर्मचारियों को भी उठाना पड़ेगा। सरकार ने आज ज्ञापन जारी करके इस साल के लिए सरकारी कर्मचारियों के महंगाई भत्ते मतलब डीए में वृद्धि पर रोक लगाने का ऐलान कर दिया है। मार्च में केंद्रीय कैबिनेट ने डीए में चार प्रतिशत की वृद्धि कर इसे इक्कीस फीसदी करने की मंजूरी दी थी। केंद्रीय कर्मचारियों के साथ ही पेंशन भोगियों के लिए भी डीए में बढ़ोतरी रोकने का फैसला लिया गया है। केंद्र सरकार की तरफ से कर्मचारियों और पेंशन भोगियों की डीए में बढ़ोतरी में रोक का मतलब है इन्हें उनके वेतन या पेंशन के हिस्से के रूप में सत्रह परसेंट डीए ही मिलता रहेगा। बता दें कि डीए में बढ़ोतरी से सरकार को चौदह हज़ार पाँच सौ दस करोड़ रुपए अधिक खर्च करने होते। ज्ञापन में आगे कहा गया है कि एक जनवरी 2020 से 30 जून 2021 तक की अवधि के लिए किसी भी एरियर का भुगतान नहीं किया जाएगा। इससे पहले इस तरह की खबरें आई थी कि सरकारी कर्मचारियों और पेंशनरों के लिए डीए बढ़ोतरी को रोक रही है।
बढ़ती महंगाई की भरपाई के लिए आमतौर पर सरकारी कर्मचारियों और पेंशनरों को महंगाई भत्ता मिलता है। जनवरी और जुलाई के महीने में वर्ष के दौरान दो बार डीए को संशोधित किया जाता है। सरकार ने जारी बयान में कहा है कि केंद्र सरकार ने यह निर्णय लिया है कि कर्मचारियों को देय महंगाई भत्ते और केंद्र सरकार के पेंशनरों को महंगाई राहत के भुगतान की अतिरिक्त किस्त नहीं दी जाएगी। एक जुलाई 2020 और 1 जनवरी 2020 से दिए जाने वाले महंगाई भत्ते और महंगाई राहत की अतिरिक्त किस्त का भुगतान नहीं किया जाएगा। हालांकि मौजूदा दरों पर महंगाई भत्ता और महंगाई राहत को भुगतान जारी रहेगा। तो दोस्तों, आपको सरकार का ये फैसला कैसा लगा, आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। और इसी के साथ यदि आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने सारे फ्रेंड्स रिलेटिव में इसे शेयर करें और कमेंट बॉक्स में यदि आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। और दोस्तों, इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।